अतुल्य भारत अभियान के तहत आने वाले अतिथि देवो भव कैंपेन के चेहरे अब सदी के महानायक amitabh bachchan और priyanka chopra होंगे। ये बेहद सामान्य सी खबर सुनने में लगती है, लेकिन इसके पीछे एक असामान्य सी जानकारी भी है। एक विवादित मुद्दे की लगता है नींव पड़ सकती है। आखिर ऐसा क्या हुआ कि 10 साल तक incredible india का चेहरा रहे आमिर खान अचानक हटा दिए गए? उनकी जगह amitabh bachchan और प्रियंका को लाने का फैसला किया गया। अभी तक कैंपेन के लिए कोई एड कंपनी ये चुनती थी कि उनका स्टार कौन होगा, लेकिन सूत्रों का दावा है कि इस बार अतुल्य भारत के brand ambassador को चुने जाने का आदेश पहली बार सीधे pmo से जारी किया गया है। सवाल ये उठता है, क्या आमिर को उनके बयान की सजा मिली है? इस पर करेंगे बात विस्तार से। मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं, लेकिन पहले देखिए ये रिपोर्ट।
amitabh bachchan बॉलीवुड का शहंशाह, सदी का महानायक, देश और दुनिया के सबसे चर्चित चेहरों में एक। priyanka chopra बॉलीवुड की बेहद खूबसूरत अदाकारा। ये दोनों अब विदेशी सैलानियों को कहेंगे अतिथि देवो भव। ये दोनों अब होंगे अतुल्य भारत के चेहरे। सूत्रों के मुताबिक 26 जनवरी के बाद दोनों के नामों की औपचारिक घोषणा भी कर दी जाएगी और दोनों अतिथि देवो भव के एड में 3 साल तक नजर आएंगे। पर असली खबर ये है कि ये दोनों जगह लेंगे आमिर खान की। वो आमिर खान जो पिछले 10 साल तक इसका एड करते नजर आए थे, लेकिन 10 साल बाद अचानक वो चेहरा बदल दिया गया। आरोप है कि आमिर का एक बयान उनकी मुसीबत बन गया।
I think in the last, uh, maybe 6 months, 8 months, there has been a growing sense of despondency, I would say. I mean, when I sit at home and talk to Kiran, you know, uh, Kiran and I have lived all our lives in India. For the first time, Kiran says, should we move out of India? Now, that's a disastrous and very big statement for Kiran to make to me. She fears for her child. She fears for, you know, what the uh, atmosphere around us will be. Uh, she feels scared to open the newspapers every day.
दरअसल आमिर का ये बयान उस वक्त आया जब देश में असहिष्णुता के मुद्दे पर साहित्यकार और फिल्मकार अपना पुरस्कार लौटा रहे थे और विपक्ष इसको लेकर सरकार पर हमलावर था। आमिर के बयान के बाद देश भर में उनके खिलाफ बीजेपी कार्यकर्ताओं ने जमकर विरोध प्रदर्शन किया। आमिर के पुतले फूके, उस पर कालिख पोती गई। यहाँ तक कि सोशल मीडिया में भी इस बयान पर जमकर बहस हुई। उसके बाद एक फैसला आया, आमिर को अतुल्य भारत के brand ambassador के पद से हटा दिया गया। विपक्ष ने इसको मुद्दा बनाकर सरकार पर हमला किया।
संदेश ऐसा जाता है कि सरकार खफा है उनकी उस बात से, और सरकार को उनका ये खुलकर कह देना जो भी उनके मन की बात थी वो, वो टॉलरेंट नहीं गुजरा।
तब सरकार की तरफ से सफाई आई थी कि जिस एड एजेंसी ने आमिर को रखा था उससे करार खत्म हो चुका है।
ऑर्गेनाइजेशन या कमर्शियल कंपनीज किसी को एंगेज करती हैं तो उनका एक समय होता है, उनका एक एग्रीमेंट का पीरियड होता है। उस एग्रीमेंट के पीरियड के तहत वो किसी भी कलाकार को, किसी भी खिलाड़ी को वो एंगेज करती हैं। उनका जब एग्रीमेंट का पीरियड खत्म हो जाता है तो वो दूसरे जो कलाकार होते हैं, जो दूसरे प्रमुख लोग होते हैं, उनको एंगेज करते हैं।
हालांकि इस पर कांग्रेस ने कहा कि कंपनी तो दरअसल बहाना है। आमिर के असहिष्णुता वाले बयान के चलते कंपनी के साथ करार को आगे नहीं बढ़ाया गया।
अतुल्य भारत का ये असहनीय और इंटॉलरेंट एक्ट है, मैं इसकी निंदा करता हूं।
कुछ समय बाद ये सवाल फिर उठे जब मुंबई पुलिस ने आमिर खान की सुरक्षा कम कर दी। बीच-बीच में आमिर के खिलाफ बीजेपी नेताओं के बयान से साफ हो गया कि बीजेपी ने आमिर को उनके बयान के लिए माफ नहीं किया है। बीजेपी नेता जीवीएल नरसिम्हा राव ने तो यहां तक कहा कि आमिर incredible india के लिए भरोसेमंद नहीं थे, लेकिन बीजेपी जोड़ने में विश्वास करती है, तोड़ने में नहीं। वहीं उमा भारती ने कहा कि आमिर और उनकी पत्नी ने देश की छवि खराब की है।
भारत के लोगों की तो आदत ही है अपनी आत्मनिंदा करने की, अपनी ही बुराई करने की। अब यही आमिर खान है जो कह रहा था भारत का भरोसा करिए, भारत की अच्छी छवि बनाइए, और इसने और इसकी बीवी ने मिलकर पूरी दुनिया में भारत की छवि खराब कर दी। तो ये तो आदत है अपने ही मुंह पे कालिख पोत लेने की।
कुछ समय तक विपक्ष के विरोध के बावजूद ये मामला भी ठंडे बस्ते में चला गया था, लेकिन हाल ही में केंद्र सरकार के department of industrial policy and promotion के सेक्रेटरी अमिताभ कांत ने आमिर खान पर देश की ब्रांड आइडेंटिटी को नुकसान पहुंचाने का आरोप लगाया।
अगर incredible india का जो brand ambassador है वो कहे कि india इंटॉलरेंट है, तो वो brand ambassador की तरह तो काम नहीं कर रहा है, वो तो फिर अपनी ब्रांड, देश की ब्रांड एंटिटी को फिर डैमेज कर रहा है ना, तो फिर लोग उसको सुन के फिर तो आएंगे नहीं ना।
बता दें कि जब पीएम मोदी गुजरात के सीएम थे तब उन्होंने गुजरात के प्रमोशन के लिए amitabh bachchan को चेहरा बनाया था। amitabh bachchan इससे पहले यूपी के भी brand ambassador रह चुके हैं। अब अमिताभ के अतुल्य भारत के brand ambassador बनने के बाद कई सवाल एक बार फिर से खड़े हो गए हैं। Bureau report, IBN7।
Aamir Khan को हटाकर amitabh bachchan और priyanka chopra को अतुल्य भारत से जोड़ने के सरकार के फैसले पर कई सवाल खड़े हो रहे हैं। सबसे पहला तो यही कि क्या आमिर के देश छोड़ने के बयान के बाद आमिर खान को यह सजा दी गई है? दूसरा, क्या विपक्ष इस मुद्दे को बेवजह तूल देकर राजनीति कर रहा है? तीसरा, Kya Aamir Khan के बयान को बीजेपी और सरकार ने प्रतिष्ठा का प्रश्न बना लिया है? Kya Aamir Khan Ko hatakar Sarkar कोई संदेश दे रही है? और पांचवा सवाल, क्या अमिताभ और प्रियंका की नियुक्ति pmo से मंजूरी के बाद हुई है?
इस चर्चा में हमारे साथ मौजूद है दिल्ली से बीजेपी के प्रवक्ता अनिल बलूनी, कांग्रेस प्रवक्ता कामिया मल्होत्रा, मुंबई से आम आदमी पार्टी की प्रवक्ता प्रीति शर्मा मेनन और यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं अंजुमन मिनहाज रसूल के अध्यक्ष मौलाना सैयद अतहर हुसैन देहलवी साहब। देहलवी साहब, मैं आप से शुरुआत कर रहा हूं। incredible india के एड्स के अंदर आमिर का युग खत्म होना, amitabh bachchan के युग का शुरू होना, क्या आपको ऐसा लगता है कि सरकार यहां कोई संदेश दे रही है, माय वे और हाईवे, या तो आप मेरे साथ हैं या फिर आप मेरे खिलाफ हैं?
देखिए, पहली चीज़ तो ये कि भारत खुद अतुल्य है, कि आमिर खान हो या amitabh bachchan हो, उन सबको अतुल्य भारत ने बनाया है। मैं आमिर खान के उस व्यक्तिगत बयान को जो उन्होंने बयान दिया, मैं उससे सहमत हूँ, ये मैं बिल्कुल नहीं, ये मेरी अपनी ज़ाती राय है। लेकिन यहाँ बलूनी साहब मौजूद हैं, मैं संक्षेप में इनसे एक बात पूछना चाहता हूँ।
हम्म,
जिस देश में स्वामी विवेकानंद हों, जिस देश के अंदर महात्मा गांधी, जिस देश के अंदर श्यामा प्रसाद मुखर्जी हों या अटल बिहारी वाजपेयी जिस देश के प्रधानमंत्री बने हों, जिस देश जो देश चंद्रमा पे पहुंच चुका हो, मंगल पे उसने अपना यान, उस देश के बारे में सर्वोच्च पद पे बैठा हुआ एक व्यक्ति बाहर जाके ये कहे कि उस भारत में पैदा होके मुझको शर्म आती थी, मैं रोता था कि मैं किस भारत में पैदा हो गया। एक सर्वोच्च पद पे पैदा हुआ व्यक्ति बाहर जाके ये कहे कि भ्रष्टाचारी और करप्शन से लिप्त लोगों का भारत में लोग इन्वेस्ट नहीं करते थे, मुझको आप बताइए, क्या विदेशी धरती पे जाके भारत का यह अनादर करना या भारत की अतुलनीयता को खत्म नहीं करता?
एक मिनट, आपका सीधा सवाल बलूनी से क्या है?
बिल्कुल, मैं पूछता हूं कि आमिर खान के साथ मेरी ना व्यक्तिगत, वो उसका नाम आमिर खान अगर होता या आमिर कुमार हो तो भी मैं यही कहता, पर बलूनी साहब मुझको बताइए, माननीय प्रधानमंत्री ने जो कहा कि भारत में पैदा होकर मुझको शर्म आई थी, या जिन्होंने कहा करप्ट लोग, अमेरिका में जो उन्होंने कॉमर्स, इंडस्ट्री ऑफ कॉमर्स को खिताब करते हुए कहा करप्ट लोगों का कोई पैसा नहीं लगाना चाहता। और आखिरी बात, दो दिन पहले बराक ओबामा ने पार्लियामेंट, वहां कांग्रेस को खिताब करते हुए कहा कि भारत के अंदर सहनशीलता खत्म हो रही है, तो क्या प्रधानमंत्री के परम मित्र ओबामा को भी आप यही कहेंगे कि हम मत आना, आप हमारे लिए अतुलनीय नहीं है? इसलिए अतुलनीयता की जो आप बात कर रहे हैं, इस पर अपना आप क्लेरिफाई कीजिए। हिंदू मुसलमान, अमित कुमार, amitabh bachchan दोनों सब हैं, और आमिर, आमिर खान हो या शाहरुख खान या amitabh bachchan, भारत इन सबसे बहुत बड़ा है, भारत अतुलनीय है, कोई नहीं, जब कोई उसको नहीं, तब भी इतने लोग आते तो और हमेशा इसके दर्शन के लिए आते रहेंगे।
अनिल जी।
नहीं, इन्होंने तो सवाल क्या पूछा, इन्होंने तो पूरा पाठ पढ़ा दिया सबको।
नहीं नहीं, आपको जवाब देना है प्रधानमंत्री के ऊपर।
देहलवी साहब तो सवाल सुनिए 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 सुनिए, आप सवाल मत कीजिए, एंकर को सवाल कर लीजिए।
प्रधान
पहली बात, मेरा भी आपसे सवाल है कि आप लोग असहनशीलता को जो नाटक और नौटंकी करते रहे हैं और जिस तरह से पूरे दिल्ली की सड़कों पर दिखा, सुनिए सुनिए देहलवी, सुनिए, मुझे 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 मत समझाइए भाषा, सुनिए सुनिए, आप पहले मेरे को बोलने दीजिए।
पहले भाषा पे संयम रखिए, भाषा पे संयम रखिए, राष्ट्रीय पार्टी के प्रवक्ता हैं, किसी, किसी दुकान पे बैठ के पर चर्चा नहीं कर रहे आप।
एक तो मुझसे सवाल करना तो उसके माध्यम से कीजिए, एंकर के माध्यम से सीधे सवाल, और मुझको भाषा मत सिखाइएगा। आप लोग क्या क्या भाषा सड़कों पर उपयोग करते रहे वो मत बताइएगा, है ना।
पहले अपनी आप लोग मत करो, अपनी भाषा पे संयम रखो, अपनी भाषा पे राष्ट्रीय पार्टी के प्रवक्ता हो, किसी बाजार में बैठे हुए नेता नहीं हो, अपनी भाषा पे संयम रखो पहले।
आप सुनिए, सुनिए, आप आप लोग असहिष्णुता पे माल माल देखिए, सुनिए आकाश आकाश जी, मैं इस व्यक्ति के सवालों का जवाब नहीं देना चाहता हूं।
अच्छा, मैं आप दोनों को थोड़ा सा रोक रहा हूं इसलिए कि मैं ये नहीं चाहता कि ये मामला व्यक्तिगत हो जाए,
नहीं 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 नहीं, ये दुकान पे बैठे, कौन सी दुकान पे स्वयं बैठे हो आप, किसकी दुकान चलाते हो सब मुझे पता है।
मैं मुद्दे पर रहना चाहता हूं। जी अनिल जी।
आप लोग किसकी दुकानें चला रहे हो हमें मत बताइए। आप लोग मालदा पे तो छाती पीटते हुए नहीं दिख रहे थे।
अच्छा, आप लोग चला रहे थे नाथूराम गोडसे की दुकान।
नहीं सुनिए, दहल मिस्टर दहलवी, मालदा पे आप लोग छाती पीटते हुए कहीं नहीं दिखे, जहां ढाई लाख लोगों ने शहर को बर्बाद कर दिया।
अरे बिल्कुल, उड़ीसा असेंबली में घुसकर असेंबली को आपने आग लगाई थी, उस वक्त कहां चुप हो गए थे?
पूर्णिया पे बोलते हुए नहीं दिखे।
ये मालदा पूर्णिया लाके मुझको मत वरगलाना।
सुनिए सुनिए, पूर्णिया पे बोलते हुए आप नहीं दिखे। आपकी असहिष्णुता और आपकी असहनशीलता हमें सब पता है।
प्रधानमंत्री ने बाहर जाके कहा भारत में शर्म आई, इस पे बात करो।
ये नाटक और नौटंकी हम लोग जानते हैं आपकी।
अरे नाटक नौटंकी, सिंगापुर में जाके प्रधानमंत्री ने कहा भारत में पैदा होकर मुझको शर्म आई थी, उस पर जवाब दो ना, उस पर जवाब क्यों नहीं देते?
आप लोग पूर्णिया पे नहीं गए, आप लोग नीतीश कुमार से सवाल नहीं पूछते। सुनिए, आप लोग नीतीश कुमार से सवाल नहीं पूछते हैं कि
उड़ीसा असेंबली को घुस के तुम आप लोगों ने स्पीकर की वॉल को तोड़ा था, उस पर जवाब दो ना।
नहीं। सुनिए भाई आकाश जी, मैं आपके चैनल पे मेरा अधिकार है, मैं इस तरह के असहनशील व्यक्तियों के सवाल को जवाब नहीं देना चाहता।
भाषा पे संयम रखिए, भाषा पे संयम।
मैं इनके हर सवाल का जवाब दे सकता हूं। मैं मैं ये लोग मालदा पे नहीं रोते हैं, ये लोग पूर्णिया पे नहीं रोते हैं।
अरे उड़ीसा पे भी रोए, मालदा पे भी रोए, हम उड़ीसा और मालदा दोनों पे रोए।
ये नहीं, सुनिए, आप लोगों को, आप देखो, हिंदुस्तान को बेइज्जत करने की जो आप लोगों की साजिश है ना कि भारत में intolerance है, जनता जानती है,
नहीं अनिल जी, यहां पर यहां पर
तो हाँ, भारत में
आम आदमी
दो चीजें मैं आप दोनों को
बेइज्जत हो रहा है।
देख रहा है कि कोई intolerance नहीं है, लोग हंसते हैं आप लोगों के ऊपर
थोड़ा सा बोलना चाहूंगा। एक तो ये कि देहलवी साहब, प्रधानमंत्री ने जो कहा था उसका पर्सपेक्टिव थोड़ा सा अलग था।
कि असहिष्णुता, भारत के अंदर असहिष्णुता है, भारत का अपमान करते हो आप लोग, भारत के brand ambassador अतुल्य भारत की बात करते हैं।
उनका ये कहना था कि इसके पहले जो भारत में प्राइड था उसके मुकाबले भारत के को लेकर आप ज्यादा गर्व कर सकते हैं आज। लेकिन अनिल बलूनी जी, साथ ही साथ देहलवी साहब की पोजीशन भी जो है वो थोड़ी नुएंस्ड है।
नहीं आकाश जी सुनिए,
मालदा के अंदर जो कुछ हुआ उसके खिलाफ भी देहलवी साहब बोले।
नहीं नहीं देखिए आकाश जी, मैं
जी जी अनिल जी आप बोले, क्योंकि आप पूरा बोल नहीं पाए, आपको तीस सेकंड में बिना किसी रोक टोक के देता हूं।
नहीं नहीं आकाश जी देखिए, देखिए
अनिल जी।
देखिए आकाश जी, मैं कभी बहुत हॉट टॉक करता नहीं हूं, लेकिन इन लोगों के जो जो जिस मनसा से ये लोग सवाल पूछते हैं इसलिए जवाब देना पड़ता है। मैं कभी ऐसी हॉट टॉक करने का नहीं बात करता। देखिए हम लोग इस बारे में बहुत चर्चा हुई, जो बोला कि प्रधानमंत्री जी ने जाके विदेश में बोला। अरे प्रधानमंत्री जी विदेश में किससे बात कर रहे थे? अरे भारतीयों से बात कर रहे हैं, इंडियन डायस्पोरा से बात कर रहे हैं, और किस तरह की बात कर रहे हैं, इस पर बहुत चर्चा हो चुकी है आकाश जी, आपके साथ भी चर्चा हो चुकी है, हम जवाब दे चुके हैं। देखिए जहां तक आमिर खान का मामला है, हम लोग आमिर खान पे अपनी स्थिति स्पष्ट कर चुके हैं। एक कंपनी के साथ हमारा कॉन्ट्रैक्ट था, वो कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा था। अब आकाश जी आप बताइए, आप लोग ibn7 चैनल पे हैं, आप लोग नया फॉर्मेट करते रहते हैं ना, आप लोग नया रंग रूप करते रहते हैं ना, आप लोग बदलते रहते हैं ना सब चीजों को। आखिर एक किसी कंपनी का कॉन्ट्रैक्ट था, उसका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ, कोई नए लोग आएंगे, कोई नए तरीके से प्रचार किया जाएगा भारत का, कोई नए होगा, इसमें क्या दिक्कत है? लेकिन समस्या है कि किसी तर...
अनिल जी, आप ये ऐसा, ऐसा लग रहा है कि ये बिल्कुल रूटीन बदलाव है। कामिया मल्होत्रा, आप सहमत हैं इस बात से कि ये
निश्चित तौर पर रूटीन बदलाव है।
ये रूटीन बदलाव है? कामिया, आप सहमत हैं?
नहीं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं, बिल्कुल नहीं।
जहां पे आमिर खान ने अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करी तो उनको incredible india से निकाल दिया गया, कहा कि कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा है, चलिए कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा है, but that is a different thing. सुनिए, I am an artist also, this field is one of the most secular. हम जब किसी के साथ काम करते हैं तो हम ये नहीं सोचते हैं कि कौन हिंदू है, कौन मुसलमान है, कौन सिख है, कौन ईसाई है। जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, फ्रीडम ऑफ फीलिंग है, वो क्या खत्म हो गई है?
कामिया जी, कामिया जी, यहां पे मुझे आपको भी रोकना पड़ेगा। आप एक कलाकार हैं और आपको याद होगा किस तरह से कांग्रेस पार्टी के अंदर विवाद हो गया था amitabh bachchan जी को ही लेके, क्योंकि वो गुजरात के brand ambassador थे और अगर मुझे सही याद है तो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के अंदर उनको मुख्य अतिथि के तौर पे बुलाया गया था, उसके बाद बवाल हो गया था।
जी जी
पुणे के अंदर साहित्य सम्मेलन में उनको बुलाया गया, उसके बाद बवाल हो गया।
नहीं, वो वो सुनिए, वो मुद्दा अलग है फिलहाल।
मुख्यमंत्री थे अशोक चव्हाण, उस समय कार्यक्रम में बुलाया तो अशोक चव्हाण को सफाई देनी पड़ी थी। कांग्रेस किस मुंह से बीजेपी को जवाब दे रही है?
वो वो मुद्दा नहीं है आकाश जी उनके लिए।
नहीं नहीं, सुनिए, मैं ये कह रही हूं कि जो intolerance बढ़ रहा है वो अब क्यों बढ़ रहा है, कोई तो वजह होगी इसकी। इतने सालों में ऐसा नहीं हुआ। We are also born in this independent India, इस तरह की फीलिंग कभी नहीं आई।
तो ये आप लोगों का फैब्रिकेटेड है मैडम, आप लोग देश की बेइज्जती कर रहे हैं इस तरह से।
नहीं, बिल्कुल फैब्रिकेटेड नहीं है। इस सुनिए, अगर राइटर्स लीजिए, स्कॉलर्स लीजिए, साइंटिस्ट लीजिए, पॉलिटिशियंस लीजिए, इतने लोगों को इस तरह की फीलिंग क्यों बढ़ती चली जा रही है?
देखिए आप लोग राजनीति करिए, देश का अपमान मत कीजिए। काम्या जी आप राजनीति कीजिए, देखिए हमें कोई दिक्कत नहीं है।
कोई तो वजह होगी। और आप कह रहे हैं कि हिंदुस्तान ने आमिर खान को इस मुकाम तक पहुंचाया है, मैं समझ रही हूं।
आ, आकाश जी इस तरह की राजनीति करें, देश का नाम खराब मत करें।
एक मिनट मुझे खत्म करने दीजिए। मैं ये कह रही हूं कि वही आमिर खान जो इस मुकाम तक पहुंचे हैं उसी हिंदुस्तान में, अब इस बात पे भी तो गौर करना चाहिए कि उनको ऐसी फीलिंग या इस तरह की उनकी फैमिली को ये फीलिंग इस तरह उठी क्यों, कोई तो वजह होगी।
जी जी।
और सिर्फ आमिर खान नहीं, people from all walks of life, चाहे वो राइटर्स हों, स्कॉलर्स हों, पॉलिटिशियंस हों, साइंटिस्ट हों, इतने लोग हैं जिनमें ये intolerance की फीलिंग आ रही है। आखिर क्यों आ रही है?
अरे मैडम ये आप ही लोगों ने खड़े किए थे, ये आप ही के लोग हैं सारे जो कर रहे हैं सारे।
ये ये इस तरह की, बिल्कुल नहीं, इस तरह की घुटन, इस तरह की घुटन मैं कहूंगी, ये क्यों फील इस तरह,
ये सब, ये सब लोगों को अवार्ड आपने दिए हैं। मालदा पे कहाँ गए बताइए ना आपके अवार्ड वापसी वाले।
मैं इसमें इनको ये मालदा ए, ए, एक
नहीं नहीं देखिए मैडम, देखिए
नहीं नहीं।
मिनट बलूनी साहब, नहीं एक मिनट, ए, ए, एक मिनट।
काम्या जी, मालदा पे कहाँ गए आपके अवार्ड वापसी वाले बताइए ना जरा। पूर्णिया पे कहाँ चले जाते हैं?
देल देहलवी साहब थोड़ा सा आप बोलना चाह रहे हैं, लेकिन उसके पहले मैं प्रीति शर्मा मेनन आपके पास आना चाहूंगा। प्रीति, क्या आप ये कहेंगे कि चाहे amitabh bachchan को जिस तरह से कांग्रेस ने ट्रीट किया और आज जैसे कि आरोप लग रहे हैं बीजेपी आमिर खान को ट्रीट कर रही है, दोनों ही गलत है?
I think ये स्वाभाविक होता है कि कोई भी पॉलिटिकल पार्टी उन लोगों को brand ambassador बनाएगी जो उनकी आइडियोलॉजी से सहमत हैं। हम इससे छुप नहीं सकते इस बात से, ये तो होना ही है।
हिपोक्रेसी छोड़े, साफ साफ माने, ये कह रहे हैं आप।
लेकिन इस तरीके से नहीं, मैं बोल रही हूँ, लेकिन इस तरीके से बदतमीजी से आमिर खान को निकालना, इसके बारे में बीजेपी झूठ बोलने की कोशिश भी ना करे, क्योंकि सबको पता है इनकी बहुत वेंजफुल और ये लोग लोगों के बदला लेते हैं और लोगों के खिलाफ काम करते हैं, लोगों को टारगेट करते हैं और अपने पपेट्स को लोग जगह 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 पे बिठाते हैं। तो ये बीजेपी की जो आदत है वो हर समय सबके साथ झूठ नहीं बोल सकते।
हाँ।
amitabh bachchan कठपुतली है बीजेपी की, आप ये कह रही हैं प्रीति?
एक बार झूठ पढ़ के वो प्रचंड बहुमत से जीत गए, लेकिन दिल्ली में और बिहार में देश की जनता ने इनके झूठ को अस्वीकार किया है और इनका ये जो झूठ चलता आ रहा है, जैसे स्मृति ईरानी ने आज झूठ बोला, थोड़ी देर पहले अरुण जेटली ने पार्लियामेंट में झूठ बोला था सीबीआई इंक्वायरी को लेके, इनके झूठ और इनकी intolerance और इनकी लोगों को डिवाइड, जब से बीजेपी के प्रवक्ता बात कर रहे हैं वो बोल रहे हैं
नहीं नहीं आकाश जी मैं जवाब देना चाहता हूँ। हाँ।
काम्या मैं आपके पास भी आ रहा हूं, देहलवी साहब आपके पास भी आ रहा हूं, पहले अनिल जी आपका जवाब देना चाह रहे हैं।
आप लोग, तुम लोग, हम लोग, आप लोग, वो देश को तोड़ने में लगे हुए हैं।
अनिल जी।
देखिए देखिए ऐसा है, केजरीवाल की पार्टी के लोग बोले अरे भाई क्या क्या प्रशांत भूषण के साथ कितनी intolerance थी, कैसे निकाला और क्या बोला आ, केजरीवाल ने, याद है आपको?
अपनी पार्टी के बीच निकाला, कोई हमने और हानि नहीं की है।
शब्द इस टीवी चैनल सुनिए, अरे भैया क्या शब्द बोला, intolerance बताता हूं।
हम पार्टी के बीच में जो डिसिप्लिन ले, एटलीस्ट हमारी पार्टी में हम डिसिप्लिन लेने की हिम्मत करते हैं।
अरे अब सुनिए मैडम, intolerance बता रहे हैं आपको।
आप तो ऐसे हो, आप डिसिप्लिन के खिलाफ एक्शन भी नहीं ले सकते क्योंकि आप एक मुखौटा पहन के बैठे हुए हैं।
अरे आप intolerance, अब आप मेरे को समय मिला ना,
intolerance पे नहीं, मैं चाहता हूं amitabh bachchan ए
अरे सुनिए, आपका मुखौटा निकल आया है, अब आपको बोलने दीजिए। केजरीवाल जी का मुखौटा दिल्ली में निकल चुका है, चिंता मत कीजिए।
मुखौटा तो आपके तीन विधायक जो दिल्ली में है वो है आपका मुखौटा।
नहीं, ए, ए, आकाश
चलिए ठीक है, अब देखिए भ्रष्टाचार के साथ होना आप लोग, अब तो, अब तो राजेंद्र कुमार के साथ होना आप लोग नहीं हो, बताओ।
हेलो, डीडीसीए है में भ्रष्टाचार है, पूरी पूरी दुनिया में पता है कि india में क्रिकेट क्लब्स में कितनी भ्रष्टाचार होता है और डीडीसीए में भ्रष्टाचार है।
आप सोमनाथ भारती के साथ हो ना, जो अपनी महिलाओं पे उत्पीड़न करे उसके साथ हैं कि नहीं आप?
आप महिलाओं की बात तो करे नहीं है।
आप कहते हैं कि हमारी हत्या कराना चाहती है सरकार, झूठ।
एक रेप अक्यूज निहाल चंद आपकी कैबिनेट में है, आपकी कैबिनेट में मंत्री झूठ बोलते हैं, अपनी डिग्रीज के बारे में झूठ बोलते हैं, आपकी एजुकेशन मिनिस्टर खुद अपनी येल डिग्री के बारे में झूठ बोलती हैं।
और आप बताइए सोमनाथ भारती क्या है? सोमनाथ भारती क्या है बताइए ना, सोमनाथ भारती क्या है बताइए तो सही, तोमर क्या है आपकी सच्चाई बताइए तो सही।
ये आप, ये आपका सच्चाई है। I think आप दिल्ली की चिंता मत करें, आप देश को जवाब दें। आपने आज इस देश को intolerance के लेवल पे जिसमें
अरे आप दीजिए ना जवाब,
अगर हम एक
खड़ा कर रखा
पूरी तरह से
मिनट, अगर हम
है, आज आपने हमें
घिरे हुए हैं,
उसी मुद्दे पे रह सकते हैं, एक minute,
पूरी दुनिया में शर्मिंदा किया है।
ए, एक second Akash ji,
can I just say something please? एक सेकेंड, एक सेकेंड, मैं कुछ बोल सकती हूँ प्लीज?
जी काम्या जी आप बोले।
अगर हम उसी मुद्दे पे रहें, मैं ये कह रही हूँ कि उन्होंने आ, कैलाश विजयवर्गीय जी जो बीजेपी के जनरल सेक्रेटरी हैं, उन्होंने आ, ये स्टेटमेंट दी कि अभी एक के साथ हुआ है फिर दूसरे के साथ होगा। राम माधव जी ने कहा पाकिस्तान जा सकते हैं। शाहरुख खान के ऊपर ईडी की इंक्वायरी की गई तुरंत। वाई? क्योंकि उन्होंने अपनी फीलिंग जाहिर करी।
झूठ, देखिए झूठ है आकाश जी, मेरा
अब इसमें ए हम कहीं मुद्दे
उन्होंने
ऑब्जेक्शन है इस बात पे, ये
से भटक रहे, आकाश
नहीं, सुनिए,
एक मिनट,
झूठ बात है।
छोटा सा एक
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल मुद्दे पर है।
इसमें कोई झूठ
कोई इंक्वायरी पहले हो चुकी थी,
थोड़ा सा
नहीं है।
ईडी का
ट्विटर
देहलवी साहब आ रहा हूं आपके पास,
केस पांच साल से चल रहा है।
पे देखिए, आप ट्विटर पे देखिए सोनम कपूर पे किस तरह से, नहीं,
आप झूठ बोल रहे हैं, आप झूठ बोल रही हैं इस चैनल पे, आप झूठ बोल रही हैं इस चैनल
सीबीआई,
सोनम कपूर
पे,
ईडी इनके
पे देखिए किस तरह की बातें
आप झूठ बोल रही हैं,
फालतू
की गई हैं, नेहा धूपिया
आप झूठ बोल रही हैं।
सारा सच तो आप ही
शाहरुख खान पे ईडी
सारे आरोप,
बोलते हैं ना।
की इंक्वायरी पहले से चल रही है, आकाश जी झूठ बोल रही है।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, नहीं,
देखिए ईडी की
पहले तो आपकी भाषा बड़ी
नहीं, बिल्कुल
इंक्वायरी पांच साल से चल रही है,
अजब होती है बलूनी साहब।
नहीं, बिल्कुल नहीं। ये सारी चीजें अब क्यों उभर के आ रही हैं?
पांच, पांच साल से चल रही है, पांच साल से चल रही है, नहीं
ये सारी चीजें अब उभर के आ रही हैं।
एक
नहीं, मैं
नहीं
अचानक ये सारा
मिनट काम्या जी, ख्याल से कामिया जी, मेरे ख्याल से अनिल बलूनी एक स्पष्टीकरण देना चाह रहे हैं।
पांच साल से।
वो ये कह रहे हैं कि जो आप कह रहे हैं वो फैक्चुअल नहीं है। क्यों अनिल अनिल क्यों?
देख देखिए गलत बोल रही हैं। ईडी की इंक्वायरी पांच साल से चल रही है, करीब साढ़े चार साल से ईडी की इंक्वायरी चल रही है, गलत जानकारी दे रही है। मैं इससे बोला थोड़ा सा आपको ठीक कर लीजिए कामिया जी प्लीज इसको।
नहीं, मैं एक इसमें तो एक चीज कहना चाहता ऐसा देखिए, ऐसा एक मैं
जी मौलाना मौलाना साहब बोले।
सच आपको भी मालूम है, हमें भी मालूम है,
कामिया मैं आएगा, देखिए सबसे अहम तरीन चीजें मैं फिर बार उस बात को दोहराता हूं कि अतुल्य भारत है। amitabh bachchan देश के, मैं समझता हूं एक ऐसे प्रोमिनेंट हैं जिन्होंने भारत की एक आज वो पहचान है। मैं इसमें नहीं पढ़ना चाहता कांग्रेस ने क्या करा, कांग्रेस ने जो करा वो भी बहुत गलत करा, पर बलूनी साहब से मैं बड़े आदर और
उसमें तो कोई दो राय नहीं है। हम amitabh bachchan के आ, हम उनकी बात ही नहीं कर रहे हैं।
जो कांग्रेस ने किया वो भी बहुत गलत किया कामिया जी, ये भी सुन लीजिएगा।
सम, वो भी गलत था, वो भी गलत था, वो भी गलत था।
दहलवी साहब आप आपको भी छोड़ नहीं रहे।
मैं अब इनसे पूछ रहा, हाँ बलूनी साहब से मैं बड़े एक बात कहना चाहता हूं।
यही है कांग्रेस और बीजेपी की राजनीति, वो
नहीं,
ये आप पार्टी को इनकी कभी कभी इन कह के पुकारते, मैं इनसे
लोगों को टारगेट करते हैं।
नहीं नहीं
पूछता हूं, भारत के अंदर श्री गुरु गोविंद सिंह साहब की ड्रेस पहन के एक व्यक्ति ने उनकी ड्रेसअप करा, भगवान विष्णु का ड्रेसअप करा, उस पर कोर्ट में केस चला, कुछ नहीं हुआ। परंतु उसी व्यक्ति के कपड़े पहनकर कीकू नाम के एक व्यक्ति ने, जो, जो हास्य कलाकार था, उसके बाद इनकी सरकार ने क्या करा, उसको जेल में भेज दिया। हमारा कहना है अभिव्यक्ति की आजादी हो, आमिर खान हो, कीकू हो, बलूनी साहब हो, मौलाना देहलवी हो या माननीय प्रधानमंत्री हो, सबको इस देश में अपनी बात कहने का पूरा अधिकार है।
आप कह रहे हैं सत्ताधारी सत्ताधारी दल बीजेपी के डबल स्टैंडर्ड्स हैं।
ये कहीं ना कहीं बिल्कुल आखिरी बात, अंतिम बात, अंतिम बात मैं ये कहना चाहता हूं, अतुल्य भारत पे आप कह रहे हैं भाई आमिर खान का कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया, मैं फिर कह रहा हूं अगर वो अमित कुमार हो तब भी मैं उसके लिए यही बात कहता, लेकिन उमा भारती की जबान देखिए, वार्की की जबान
नहीं नहीं नहीं
अगर टॉलरेंस होती, सुनिए, अगर टॉलरेंस होता तो अगर कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो भी रहा है तो इस वक्त नहीं इस,
देखिए, तू था कैसा था उसको जाना चाहिए। कम अज कम वो पार्टी जो स्वामी विवेकानंद और श्यामा प्रसाद मुखर्जी का नाम ले लेके आती है,
आकाश
इस वक्त रिन्यू कर देना चाहिए था।
उस पार्टी को सभ्यता का साथ देना चाहिए और लोगों को धर्म के आधार पर नहीं, हर आदमी गजेंद्र नहीं होता है, हर आदमी गजेंद्र नहीं है इस देश में, amitabh bachchan हो या आमिर खान हो, लोगों के धर्म के आधार पर
और उन नहीं, और उन्होंने, और एक चीज और मैं कहना चाहूंगी
दहलवी
उनके
कि
जी,
एक मिनट, ठीक है, एक मिनट,
सिर्फ incredible
कर्म के आधार पर सम्मान
अब जवाब भी
बिल्कुल
india
कीजिए।
ले लूं,
से नहीं,
दहलवी जी,
लेकिन जरा स्पेसिफिक
उन्होंने तो उन्हें स्वच्छ भारत से
दहलवी जी मैं आपकी बात
क्वेश्चन।
भी निकाल दिया गया, उसमें कौन सा कॉन्ट्रैक्ट था?
का सम्मान करता हूं, लेकिन आप ये बताइए ना कि दादरी पे ही समस्या होती है, क्यों नहीं
उन्होंने तो incredible india से नहीं, स्वच्छ भारत से भी निकाल दिया
आप जवाब
समस्या पूर्णिया पे होती
गया,
नहीं देते, दादरी मालदा पहुंच
है?
उसमें कौन सा
जाते हैं।
आप
मैं आपसे कह रहा हूं
कॉन्ट्रैक्ट था? मैं,
नहीं
16 दिसंबर को
मैं जानना चाहती हूँ,
दहलवी जी बताइए ना,
उड़ीसा असेंबली में वीएचपी ने जो घुस के
आप मुझे ये बताइए स्वच्छ भारत से
नहीं नहीं
स्पीकर की कुर्सी को तोड़
क्यों निकाला गया
आप
दिया था,
उनको?
आप दहलवी जी कभी, दहलवी जी मैंने आपका कभी बयान नहीं सुना आप मालदा पे।
बजरंग दल के लोगों ने जो पूरी असेंबली को, तो उस पर तो जवाब देते नहीं आप लोग।
एक मिनट,
नहीं दहलवी जी मुझे दुख हुआ, मैंने कभी आपका बयान नहीं सुना मालदा पे। दहलवी जी मैंने कभी आपको पूर्णिया पे बोलते हुए नहीं देखा।
अरे इसी चैनल पे मालदा पे मेरा बयान है, इसी चैनल पे मालदा में जिन लोगों ने करा देशद्रोही थे, पूर्णिया में जिन लोगों ने करा देशद्रोही थे, और 16 दिसंबर को उड़ीसा असेंबली में घुसकर वीएचपी के कार्यकर्ताओं ने जो कुछ करा वो भी देशद्रोह था।
नहीं आप बहुत दुख, देखिए कहाँ गए, कहाँ गए अवार्ड वापसी वाले, आप बताइए ना कहाँ गए? नहीं नहीं अवार्ड ही बताइए ना, अवार्ड वापसी वाले कहाँ चले गए आपके लोग? वो अवार्ड वापसी वाली ब्रिगेड कहाँ चले गई? वो पुरोधा कहाँ चले गए?
हमने हमको आपने दिया ही नहीं कभी कोई अवार्ड, तो वापसी कहां से करते हम?
नहीं नहीं कोई नहीं करता है। देखिए
अरे
ये बीजेपी की इतनी
सिलेक्टिव है इन
आप अवार्ड दे रहे हैं
बेवकूफ आर्ग्यूमेंट
सब लोगों का। देखिए ये
गजेंद्र को।
होती है कि अवार्ड वापसी वाले कहाँ चले गए, उनको समझ में नहीं आता कि अवार्ड वापसी तभी होती है जब सरकार कोई बदतमीजी करती है लोगों के साथ।
लोग किस तरह से करते हैं। हाँ, मालदा पे ढाई लाख लोग क्यों?
अवार्ड वापसी सरकार के खिलाफ है, जो सेंट्रल
और अलग अलग
आप
सरकार है
वॉक्स ऑफ लाइफ
मैं
उसके किए हुए काम
के लोग,
सुनिए,
है।
सुनिए, राइटर्स
मेनन जी,
बाकी जगह सरकार के किए हुए काम
हैं, आर्टिस्ट हैं,
बंगाल के अंदर क्या हो रहा है,
नहीं है।
पॉलिटिशियंस हैं, स्कॉलर्स
बीजेपी हर जगह इंटरफेयर करती है।
बंगाल के अंदर
हैं,
आज बीजेपी की
क्या हो रहा है बताइए तो सही
साइंटिस्ट हैं,
वजह से हैदराबाद
भाई।
अनिल जी, अनिल जी, मैं सबको थोड़ा सा रोक रहा हूं।
में एक दलित बच्चे ने सुसाइड की है।
आखिरी सवाल आपसे वो ये कि
हर जगह बीजेपी का खुद का
बीजेपी
क्या,
हाथ शामिल
देखिए,
क्या ये
इतने लोगों
होता है इन कांडों
बहुत
में इतनी
मामला यहीं पे समाप्त हो
शर्मनाक बयान है आपका
intolerance
गया है या कैलाश
ये।
कैसे आ
ये
वर्गीय
सकती है?
केजरीवाल की तरह
इतने लोगों
विजयवर्गीय सही कह रहे थे
लाश की राजनीति
में इतनी
कि अभी एक दो स्टार्स
मत कीजिए,
intolerance कैसे आ सकती है?
का और मंगल करना बाकी है?
केजरीवाल की तरह लाशों पे राजनीति मत कीजिए, राहुल गांधी की तरह लाशों पे राजनीति मत कीजिए, समाज को मत तोड़िए।
इसमें कोई राजनीति की बात नहीं है, इसमें इसमें कोई राजनीति की
आप लोग प्लीज
आप लोग
बात नहीं है।
स्टेटमेंट्स बताइए, अभी कोई आपका
राहुल गांधी,
इतने लोग अलग-अलग
झूठ सुन नहीं रहा है।
राहुल गांधी और
वॉक्स ऑफ लाइफ में
बीजेपी का झूठ इस देश ने सुनना
केजरीवाल दोनों
इस तरह से अगर
बंद कर दिया।
लाशों पे
आपने
फील कर रहे हैं,
राजनीति करते हैं।
एक बार देश को बेवकूफ
कोई तो वजह
कहीं मौत
बना लिया,
होगी।
हुई नहीं
आप लोग
बार-बार नहीं बना पाएंगे।
कि वहां पहुंच जाते हैं।
इस बात पे भी तो गौर करिए।
दिल्ली और बिहार ने आपको जवाब दे दिया, पंजाब अभी तैयार है।
अरे बिहार में आपको ओबीसी याद आ जाते हैं,
आप सबको, आप सबको रोक रहा हूं मैं, मेरे पास वक्त बिल्कुल समाप्त हो गया है,
देखिए देखिए अब समझ आ रहा है राहुल गांधी,
आप सबको पूरा रोक रहा हूं, लेकिन मुझे लगता है यह मुद्दा यहां पे समाप्त होने वाला नहीं है।
देखिए राहुल गांधी और केजरीवाल में प्रतिस्पर्धा है, दोनों में प्रतिस्पर्धा चल रही है।
आखिरी 20 सेकंड, आखिरी 20 सेकंड बलूनी जी, क्या मामला यहां समाप्त हो जाएगा?
देखिए देखिए मैं आकाश जी बताता हूं, नहीं नहीं देखिए देखिए मैं हम आमिर खान पे अपनी स्थिति हम साफ कर चुके हैं, बहुत स्पष्ट बता चुके हैं। मैं एक बात जरूर कहना चाहूंगा कि राहुल गांधी और केजरीवाल में प्रतिस्पर्धा चल रही है कि किस तरह से अराजकता ज्यादा फैलाई जाए, इनमें वोटों की लड़ाई चल रही है और ये देश के अंदर कितना भी माहौल खराब कर सकते हैं, पूरे माहौल खराब करने में तुल
आप कोई जवाब नहीं देंगे, कोई जवाब नहीं देंगे।
कोई जवाब नहीं है इनके पास।
गए हैं, किसी तरीके से देश का माहौल खराब करें।
बहुत बहुत धन्यवाद देहलवी साहब, बलूनी जी, काम्या जी और प्रीति जी। ये पहला डिबेट यहां समाप्त होता है।